Income Tax को अध्यन को सिल्सिला मा हमी ले आजसम्मा Income from Employment रा Income from Business का Income Tax Act रा सम्मनित Regulation, Directives ले गरे का व्यभस्ता हरु को सम्मन्ना मा चलपल करे। अब एक्सरो conceptual रा legal प्रावीजन अहर को सम्मन्ना मा चलपल गरेर अगाडी बढ़ने क्रम मा हमी छौँं। आज हमी यह Income Tax अंतरगत को Income Source को तेसरो source, third source income from investment को शन्धर मा चलपल गरना गई रहे का छौँं। इन्वेस्टमेन्ट को चल्फल गरना का लागी, हमी ले शूरु मा कस्तो कस्तो इनकम हरू, इन्वेस्टमेन्ट को सोर्स अंतरगत पर्छन, येस मा हमी क्लियर हों पर्छन, तेस बचाडी हमले गय का सेशन हरू मा इन्कम फ्राम बिजनस में छल्फल गरे जस्ते ही श्टेजे जरू, पर्षेष हरू येस मा पने रहँ चन, जस्तो कि इन्कम फ्राम इन्वेस्टमेन्ट में कस्ता इन्कम हरू पर्छन, तेसला हमीं इन्कूजन बांचें। इंक्लूजन बाट कस्ता रकम हरू गटाऊन मिलचा तेव डिड़क्षन आहें बाँचाओं डिड़क्षन पछी केई रिड़क्षन हर को ब्यावश्टाचा रिड़क्षन गरी सके पचाडी औनी टाक्सेबल इनकम आऊचा पर टाक्सेबल इनकम मां, टाक्स रेट अप्लाई गरी पचाडी हमली टाक्स लायविटी काल्कुलेशन कर्छो यो क्राम का लागी हमली इन्वेस्टमेन को डेफिनिशन पहला क्येचा डेफिनिशन को वारे में चल्पल कर्छो हमली डेफिनिशन कहाँछा, सेक्शन तू को का ख़ बनी कलजमें, इन्वेस्में को डेफिनिशन चाँआ, अनी सेक्शन नाइनमें So, inclusion for income from business, what are the incomes that are to be included while calculating income from investment, बन्ने बेवस्टाच्छाच्छा, अब हमी इनकम फ्रम इन्वेस्टमेन्ट को यटा फ्लो कहां बाट शुरू भाहरा, कहां ट्यक्स लाइबेटिसम्मों कसरी पुगिन्छा बन्ने संदर्मा छालपल गर्ने काम मा छाऊं। section 9 ले inclusion, साथ साथ है तेही section ले exclusion, income from investment जस्तो देखियता पनी कस्तार आकम हरू चाई income from investment मा समावेश गर्नु परदेना बन्ने बेवस्टापनी तेहां रहेको छा। अब यो चलफल पछाड़ी जुन deduction और reduction को चरण हरू छन। ती धेरी महत्यपुना छन। यो income from investment को deduction-reduction को संदर्म मा, income from business का जे जस्ता प्रभीजन हरू छन। लगभग उस्तेक सिंका deduction और reduction का प्रभीजन, income from investment मा छन। तेहस कानले हमी deduction को व्यवस्ता कहां कहां साता, deductions को बारे मां, deductions को बारे मां, जर्शरी income from business मां हमी ले 13 देखी 21 समद्छापल गरे का थियों, तेहसे गरेगा, investment related deductions section 13 लाएग हुँँँछा, section 13 लाएग हुँँछा, 14 लाएग हुँँँछा, तर 15 लाएग हो देना किना भने 15 भने को cost of trading इस्टाक हो, जोन business अंगा मात्रे रिलेटेर हम छा, तर 16 repair and improvement हुँँँछा, किना भने investment को काम मा कुने fixed assets, depreciable assets उपयोग गरिये को छा भने, तिस तो assets में, repair and improvement पनी हुँँँछा, depreciation पनी हुँँँछा, तिस कारण ले 16 पचाडी section 19 आऊँच, 17 और 18, 17 pollution control expenditure, 18 research and development expenditure, ती द्वी expenditure हरू, केबल business का लागी मात्रे deduction पाइने बयाउटाचा, ये संदर्मा, income from investment मा deduction पाइने sections 13, 14, 16 अनी loss offset 20 हुँछा, प्रहा, non deduction को बारे मां discussion करने section, non deduction को बारे मां income from business मां जासते है section 21 ले बयापस्तागी हुछा, अब deduction को यो पाटो, inclusion को यो पाटो, सक ये पसाड़ी, तेसलाई यहां पने accessible income को रुप मां लेंचा, जासरी income from business मां लेंचा, अब accessible income बाटो, अरु के ही reduction पाइनचा, तो reduction normally donation हो, reduction donation हो, donation section 12, donation पचाड़ी schedule 1 ले अरु के reduction हरको बयापस्तागरेको छा, जुन हमिले income from employment मां चलफल गरेका थियो रा sole proprietorship business को हाट मा income from business मा पाइन लाग हुँँथियो रा अईले income from investment मा पाइन लाग हुँँथा, इसको मूल अभिप्राय के हो बंदा खिरे, यो deduction रा reduction बनने कुराया person लाई हुँँथा, taxpayer लाई हुँँथा, कुले business को संदर्मा यो पाउने, उन पाउने के specific कुराहर हुँँथा investment को संदर्मा या employment को संदर्मा तरह हमरो income tax आकले source बंदा पनी person मा द्यान दियाको छा, deduction reduction, reduction तेशो बहायको कारणले जसरी income from employment में हमले छालफल गरे का थियों ते क्रम मा चाहिं जस्तो remote area allowance होना सकला और तेश्पशी गयर pension उसको रहिशा investment भायको ब्यक्तिको भने pension को deduction पाऊला अनि physically disabled person होलाया, physically disabled person और investment insurance premium इंकरगारे का होना सक्षा अनि त्यो पार्शन को health insurance premium होना सक्षा ये सरी यो deduction reduction हरू गटाए पछे जे आऊंस त्यो होना जांस टाक्सेबल इंकम, टाक्सेबल इंकम में अब हमी tax liability calculation गरना का लागी, tax rates apply का सो यो tax rate छानी, artificial person को, artificial person को प्रशन को, प्रशन को, इंकम फ्रम इंकम प्रम इंवेस्मेंट में, प्रेमा. Artificial person, company, partnership firm, joint venture, any artificial persons will not have income from investment because those artificial persons are established for carrying out business and whatever investment type of activity they carry out, those investment type of activities are included in income from business. So, there will remain no income from investment for an artificial person. In this case, income from investment in tax liability calculation applies to the natural person. Where we know single person or couple person, single couple income tax taxable income slab tax rates we know mostly by most of us. So, single person for example, in 2016-2017, 4,000,000 exemption limit, दिये को छा, येस में 0% tax, there will be no tax. तेस्ते कौपल को लागी आये बर्षा तेस्ते बर्षाइब दुए हज्जार शायतर साततर का लागी, चार लाख पचास अजार को श्लयाब दिये को छा, ये ती सम्म में 0% ये बन्दा पचाड़ी जुन नाचुरल पर्षाण का श्लयाब भरूछन, और को एक लाख में 10%, तेस्ते को दुए लाख में 20%, तेस्ते बीशलाग सम्म टकसेबल इंकम पूगने रकाम 50%, रह बीशलाग बन्दा बडिको टक्सेबल इंकम 36%, ये सरी, ये income tax liability calculation कर शो हम, यो भयो income from investment को योटा framework, अब यो framework बाटा हमी यह को detail मा अगारिब बार्चों, यह को detail मा अगारिब बारने भने को investment को definition के, inclusion के, deduction सरु के के हुन, अगी भने का कुरा हरू, हमी detail मा शाफूर गर्शू हुन। सब बन्दा पहला हमी, वोट इस an investment, और what is the investment source for calculating income tax? अगे हम ले चलपल करें हुन की, section 2 को clause का, खा मा investment को definition अब यह हरे कुरा हरू, मिर्श अलाह के रहन सा, बन्दा के रहे। कुन ही पनी कुरा को अध्धिन का लागी बुलेट, काई प्यारग्राफ मा प्रसुद गरे को सा बने, त्यो प्यारग्राफ मध्य बाटा हमी ले एक्स्ट्राक्ट गरने, बुलेट हरू के के हुन। For example, section 2 clause, काखखखख़, फ्युद बुलैट, फ्युलेट. Vिछills की बुलेटि से के दिध स्ट्राइ प्रसुभर्टि अध्त्राफ रहत जब व को दिलो ट्यूस and investing of assets, first bullet. Second bullet shall exclude कुनाई संपति राखने काम, holding, रो संपति को लगानी गरने काम, investing, या द्विटा कार्ये investment हो, भन्छाव। या संपति राखने रो लगानी गरने कार्ये, investment भयो बंदाखेरी जे-जे कार्ये हरू investment को पेरी-फेरी मां आउने हुन्छन। तिने हर मां क्ये ही कार्ये हरलाई exclude गरनु परने व्यवस्था यो provision ने गरे काछा। सो हे अन्छार, यसले द्वियोता बुलेट मां exclude गर्छा। रkaar क्यूतों करे मेला.? है श्थ परने के सक्रेशी मां औरफ भीव। ही इनले मांदिने का अाय। ल्यार सुछे, बुशे mechanics ही की अटैमने अटने के साह झालाई हर। इंकम फाम इंवेस्मेंट शो हामिले पहला पनी चल्फल गरेका थे हुम्मा आजे एक्चुटी फेरी दोर्याउनना चाहांचु कि कुनेई पनी इंकम सब भन्दा पहला इंपलोईमेंट मा पर्छा की परदैना भने रा पहले बिजमेंट मा नपर्नी भयवने बिजैसमेंपर्न सक्ष औनी बिजनसमा पनी नपर्नी भयवने अनी पालबामनी थेचा कारणली एंपलिम्मेंटर बिजनस्मा परनी खाल काकूनी इंकम चन्बनी, will not be included under income from investment. Likewise, personal belongings income from investment मा आउगीना इजी, फस्सले, एल्डीं राइइबस्टिंग आफेसरे इजय न इंबेस्मेंट बन्जा, second रे, होल राइइबस्ट गरेको पनी, employment राइबस्नेशंगा रिलेटेट खावने, शाल बी एक्स्क्लूडेड भन्षा ओल रा इन्वेस्ट गारेको चाहाँ बने पनि परसनल बिलोंगें हो भने चाहिं इन्कम फ्रम इन्वेस्मेंट मोदाई ना भन्षा थार्ड पोइन्ट ले क्या हाँ? परसनल बिलोंगेंग वित्राको पनी नन बिजनस चार्जेबल एसेट्स हो भने देखिये, तिवाज साहिं इनकम फर्म इन्वेस्मेंट भूने छ भूने देखिये, मैं एक चोठी क्ये कुरा अन्रोद्गार्ण चाहां शुएसका विद्यार्थी बर्गमां भन्दा केरी, हम लिए कहीं होटी जेन इन्वेस्मेंट भनेरा डेफिनिशन लेखनू पारेको खंडम है, आफुलाई लागी का सेंटेंश हरू, प्यारग्राफ का प्यारग्राफ आ तुमे माक्स स्कोर गार्न सकते लिए, जुन कुरा पस्कीनू परने हो आउसेक याक ले भनेको, रेगुलेशन ले एक्स्पाइन गारेको, डायरिक्टीप्स ले गाइड गारेको, आउसेक पोईंट हरू मातरे हाम ले प्रस्तुत गार्न परने हुँछा, कहीं को अब यो डेफिनीशन बीत्र, पर्सनल बिलूगिंग भनेको क्ये होता, यह समा जानू पाले होच्छ, मैंने पहला पने बेभिन्ना प्रस्तिति हर में राखे को छो, क्ये लाख्थे हो भने, कुने बेक्टिले दसकाउं, अगाड़ी केही शून चादी खरिद गरेका होना सक्सा, सबारी शाधन खरिद गरेका होना सक्सा, मोबाइल सेट घड़ी खरिद गरेका होना सक्सा, कुने परिवेश में ती संपति हरू बिक्री गरेरा, उसलाई नाफा बाय बने, लाब बाय बने, इस्तो रकम मता ट्याक्स लाख्षा होला, बने जस्तो लाग थे मलाई, उधारन के लागी शुन, आज बन्दा दस बर्स अगाड़ी जती मुल्ले में शुन कीने को थियो, त्यों शुन लाई उसले आज बिक्री गरे गरे, पक्के लाब भाय को हमी पाउशो, त्यों लाब निके राम्रो रकम में हुना सक्सा, 10,000 रुपएं प्रती तला कीने को शुन, आज सत्तरी हजार रुपएं प्रती तला विक्री गर्दा खेरी, जुन यूज, प्रोफिट, बेनिफिट उसले प्राप्त गरेको था, त्यों तो बेनिफिट माई, प्रोफिट माई, इंकम टाक्स लाग था होला, जस्तो मलाई ल विक्तिगत प्रयोजन का लागी किने का शुम, चांदी, घडी, motorcycle, car, येसते ही परसनल युश का सामन हरू, विक्री गर्दाखरी, income tax लागदेन, because they are personal belongings and do not fall under income from investment, under the periphery, under the scope of income tax. This is very important point, एति नहीं बने रा, कुरा टूंगी हाल नहीं पर्षनल बिलंगेंग वित्रको पनी, non-business chargeable asset, NBCA, चाहिं, income from investment में पर्षा बने रा, येसले, व्युस्तागारे को साथ। अभा हावी लाई जिंगे सा लागन स्वभाविक हो, की NBCA भने को क्ये होता, NBCA को definition, section 2, खंडा दौ, ने परली में दौ, ये हावी अवस्तागारे के साथ। ये NBCA को definition भने बुलेट वाई, everything we, whatever we study, let us try to study in bullet points. बास्तमा, non-business chargeable assets भने को, chargeable भने को, taxable, non-business taxable assets, non-business not related to business, non-business taxable assets. बिजनस संगा related नभाई कना पनी tax lag नी संपति हरू, बनेर NBCA नामतिये को हो. यो ये NBCA लाई द्वी थरी बाटा हाँ भी हेर नो सक्ष। योटा, land and building हुनचा, हुनचा, आर को, interest in an entity, in an asset कही पनी हुनचा. नन बिजन चार्जेबल असेट्स, according to this section 2, the, NBCA वने को, land and building रा interest. क्येरफुली हरनो हला, यो interest भने को ब्याज हुई नाम, यो interest भने को हीत ने पालिमान, हीत. कहीं पनी कुने बेक्टिको, समी स्टेक, छा भने त्यसला, interest भने येको हुँ. यो land and building, land matter, या building matter, या land and building both. आखेर ग्वार्ण जग्गाता, कुने बेक्टिको, personal belonging उनना सक्षा निता? रहा, कुने अर्गनाइजेशन मा लगानी गरेको, लगानी राकांपनी उसले मेरा बेक्टिकात बनना सक्ला निता? तर पर्सनल बयता पनी यो NBCA अंतरगत का personal belongings यह सरी हरो? यह तो personal belonging चाई income from investment मा पर्छा, अत्वा investment मा पर्छा और यह माटा कुने लाप भायो भनेत्यु income from investment मा समावेश गर्णु पर्छा. अब यो land and building ला, land and building वहने रदीटा चुटे आया पनी भायो, land यह उता है, और को building, इंटरेस्ट भीत्रा, securities बने को share प्रमाणपत्र, debentures, etc. और को securities ना भाय पनी, कुने ही सम्झावता, कुने ही लगानी आदी को माध्यम बाटा establish भाय को उसको interest, भने को non-securitized, non-securities interest पनी हुने सक्षानी, non-securities interest बनना साथे confusion भाय अला. अगी माले भने को shares, debentures, हरुता, एकदम securities, bonds, etc. यह आई हाले, तर कुने ही यहुटा बेगती ले, कुने ही यहुटा इस्कूल में एक लाख लगानी गरे को छा भने, यह उसले share प्रमाणट पत्र नो पाय को पनी हुने सक्षा, पाय को समरी यह shares में आई आले हुटा, कुने ही इस्थाबले उसको हाख इस्थापित बाय को छा, तर तर तेहें securities को रूप में के पनी चायना बने पनी, that is an interest for that person, so that interest falls in non-business chargeable assets, which is taxable under income from investment. अब यो NBCA में, NBCA में, क्यक्य कुर्या पारदयना था बने रा फेरे, यो land and building रा इंटरेस्ट मत दे पनी, क्यक्य कुर्या पारदयना बने रा एक्स्पेंट गरिये कजा, 5 points. इंवेस्मेंट में पार्ने NBCA टाइप को personal belonging भने को घर जग्यारा इत हरू हुन, गर जग्यारा इत हरू, NBCA में पार दाखेरी इने हरुमें ट्याक्स लागने हुन छा, तर क्वस्टो गहर जग्या चाइं NBCA में पार्ने, क्वस्टो इत चाइं NBCA में पार्ने, क्वस्टो न पार्ने बने अलग बेप्स्टाग वरिये को छा, तिसकानले गहर रों जग्या में पार्नीननन ओर्ने गहर जग्या हुन, NBCA में न पार्ने गहर जग्या या अरु कुनै एसें तो घोकर जगा एदी अलरेडी लेरेडी इस्टक चा, अलरेडी ट्रेडिंग स्टक चा, डिieurी अबल अशेट्स चा अथ हुआ बीजनस अशेट्स चा बने तो गहर जगा NBC हुने साथ पैना, एक नमा, दोई नमा कुने गहर, house, building, कुने गहर more than 10 years देखी स्वब्यक्तिको वनर्शिप में छा रा more than 10 years देखी तेहां बसो बास कई लिया को छा, बने, तेस्तो गहर NBC में पार देना, state, अब गहर जग्या नहीं फेरी, land and building, 10 लाक बंदा कॉम्मा, disposal बायको छा भने पनी, तेस्तो गहर जग्या पनी NBC में पार देना, कुने retirement fund मा कुने बेक्तिको केही contribution छा भने, तेस्तो retirement fund मा रहेको interest, लायर नहीं, अब interest बने, सब्दा यां यूजभायनी, किना बने, retirement fund मा उलाकुने share प्रमान पतर देको हुँदेना, खाली तेर deposit बहाकु हुँँछ, तेसको लाईगी हुँँ, entitled हुँच, so that is interest in retirement fund, तिन पुष्ता भित्र, खरिद विक्री बाहेक, संपति ट्रांस्पर भायको सा भने, तेस्तो संपति पनी NBC आंतर का पर देना, अससे ट्षफर विति ट्री गनेराश, तेस्तों, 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 विति बाश्तों, तेस्तों, तेस्तों से लागे. शेलाइन पर चेज, लह, जिवह हमी निखेह गहन कुरा कर देशों एस अर्थमय की, अब कुँछे गहर जगा पह निगे भाये तवी अनबशे में? बेक्तिगत प्रेजोन का लाइगी भाये का, कुँछे गहर जगा निगा में पह निगे, भा कुँछे ना पह निगे? व्यक्तिको ओनर्शिप में शा, 10 वर्षा देखिए उतिहें रहेकों शा, बाने 10 वर्षा क्रश गरेको काराण ले, त्यो गहर जग्या विक्री गर्दा जत्ती नई नाफा भायपनी कार लाग देना, किना वने त्यों NBCA में रहां देना, NBCA में मानी देना, त्यों तो ही गरे रहा, 10 वर्षा बित्राने विक्री गरे औरे, कुने गर, त्यों नाफा भायपनी बायपनी, तर, 10 लाख बंदा क्म मा विक्री गरेको छा बने, कुने गर जग्या, एक लाख में कीने रहा, आख लाख में विक्री गरे बने, साथ लाख नाफा बाचा, ओ, साथ साथ लाख नाफा बाचा, एक लाख में कीने को जग्या, इसमाता ट्यक्स लाग नु परने, बने हो देना, होगा किसरे कि बने लाख लाख रूब़ तेनलाख रूपश, विक्री टास, बने बने में लाख लाख रंदारे कि लाख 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 रख लाखा लाख, एसरी जुनकुरा ट्रेडिंग इस्टाग डिप्रिशेबल एसे बिजनस एसेट मा पर्छा त्यो इन्वेस्मेंट मा आउदे आउदेना किनिकि दाट इस रिलेटेट टु बिजनस 10 बर्षा बन्दा बड़ी सम्मेट टेई पहसे आचा त्यो पर्सनल असेट हुने जान श़ा इन्वेस्मेंट मा आओ दे आउदेना 10 लाग बन्दा कम माध डिस्पाजल गरेको छा इन्वेस्मेंट मा आऊ दे आउदेना NBCA में आया भने investment हुने हो, र जतिने रुपियां आये ता पनी जतिने लाब भाये पनी retirement fund बाट पे गरे के उकुरा पनी NBCA हुना आउदे न, और, 10 भर सा भीत्रे, 10 लाक वास्ष्वा बहद्ना बडि में विखरी गरेता पनी विखरी गरेता गरेको अवास्था न noodayकना अस्तांतल्ड गरेको अवस्था में चाहि तरला NBCA मांगे देना, एदि तिन पुष्टा भित्रत्यों अस्तांतर्ण गरिएको छावने तर तिन पुष्टा बाहीर छावने चाहिए तो NBCA में आउँ छा ये शरी की investment को definition हमी complete गर्षाओं रहा यो investment मद्य बाटा investment हीत्र परेका हरू बाटा क्ये की कुरा inclusion गरनी क्ये की कुरा exclusion गरनी भनने संदर में section 9 ले व्यवस्टा गरेको छाव section 9, subsection inclusion, inclusion in income from investment. फे छे में हाव से जरी थावस्टा चाहिए टैमने पना engagement